खबरें जिनसे हैं आपको सरोकार। बजट सत्र में भाग लेने के लिए ऑटोरिक्शा में पहुँचे बीआरएस विधायक। भारत राष्ट्र समिति बीआरएस के विधायक शुक्रवार को राज्य विधानमंडल के बजट सत्र में भाग लेने के लिए ऑटोरिक्शा में पहुँचे। मुख्य विपक्षी दल से संबंधित विधानसभा और परिषद के सदस्यों ने महालक्ष्मी योजना के कार्यान्वयन के कारण ऑटोरिक्शा चालकों को होने वाली समस्याओं पर सरकार का ध्यान आकर्षित करने के लिए विधानसभा भवन तक पहुँचने के लिए तिपहिया वाहनों में यात्रा की। गौरतलब है कि महालक्ष्मी योजना के तहत महिलाओं को टीएसआरटीसी बसों में मुफ्त यात्रा करने की अनुमति है। विधायक और विधान पार्षद हाथों में तख्तियाँ लिए हुए थे और सरकार से ऑटोरिक्शा चालकों के बचाव में आने की मांग कर रहे थे। एमएलए क्वार्टर से तिपहिया वाहन में विधानसभा पहुँचने के बाद पूर्व मंत्री और सिद्दीपेट विधायक टी हरीश राव ने media कर्मियों से कहा कि congress सरकार की योजना के कारण छह दशमलव पाँच लाख ऑटोरिक्शा चालक सड़कों पर हैं। राजस्थान सीएम अचानक सुबह की सैर पर निकले, पीएम के फिट इंडिया अभियान को बढ़ावा दिया। राजस्थान के मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा ने शुक्रवार को जवाहर सर्किल पार्क में लोगों के साथ सुबह की सैर कर सभी को आश्चर्यचकित कर दिया। सीएम सुबह सुबह टहलने निकले। सीएम को अपने साथ टहलते देख लोग उनकी सादगी से अभिभूत हो गए। उन्होंने सेल्फी भी ली। इस दौरान मुख्यमंत्री ने जनता से बातचीत भी की। सीएम ने आम जनता से प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के फिट इंडिया अभियान के संकल्प को साकार करने में महत्वपूर्ण योगदान देने का आह्वान किया। सीएम ने सभी आयु वर्ग के लोगों से अच्छे स्वास्थ्य के लिए फिटनेस की डोज आधा घंटा रोज के संकल्प को अपने जीवन में अपनाने की अपील की। झारखंड के देवघर में पुलिस बस की टक्कर से स्कूली छात्रा की मौत, दो बच्चे घायल, लोगों ने किया बवाल। झारखंड के देवघर टाउन में शुक्रवार को पुलिस की बस की टक्कर से नौवीं की एक छात्रा की मौत हो गई, जबकि दो अन्य बच्चे घायल हो गए। घटना से गुस्साए लोगों ने जबरदस्त हंगामा किया और बस में तोड़फोड़ की। आरोप है कि बस का ड्राइवर नशे में गाड़ी चला रहा था। लोगों ने थोड़ी देर तक सड़क भी जाम कर दी, जिन्हें हटाने के लिए पुलिस ने लाठियाँ भांजी। हादसे में मृत छात्रा का नाम ऋषिका मंजुल है। वह संत फ्रांसिस स्कूल में कक्षा नौ की छात्रा थी। घायल बच्चों के नाम दिविशा और रेयांश है। दोनों देवघर स्थित डीएवी स्कूल में कक्षा दो के छात्र हैं।
घायल बच्चों का इलाज देवघर सदर हॉस्पिटल में चल रहा है। बताया गया कि हादसा कस्टर टाउन में डीएवी स्कूल के पास हुआ। पुलिस बस ने दो छात्रा और एक छात्र को अपनी चपेट में ले लिया। तीनों को गंभीर हालत में हॉस्पिटल पहुंचाया गया, जहां ऋषिका को मृत घोषित कर दिया गया। चौधरी चरण सिंह सच्चे अर्थों में लोकतंत्र के साधक, मुख्यमंत्री योगी। पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह और पीवी नरसिम्हा राव तथा हरित क्रांति के जनक कृषि वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन को भारत रत्न से सम्मानित किए जाने के फैसले का मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने स्वागत किया है। उन्होंने शुक्रवार को सोशल media पर लिखा, जननेता, किसानों के मसीहा, गांवों, अन्नदाता किसानों, शोषितों एवं वंचितों के उत्थान के लिए आजीवन समर्पित रहने वाले पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह जी को भारत रत्न प्रदान करने की घोषणा अभिनंदनीय है। वे सच्चे अर्थों में लोकतंत्र के साधक थे। यह गौरव राष्ट्र निर्माण में उनके अतुल्य योगदानों का सम्मान है। media से बात करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि किसानों के मसीहा चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न की घोषणा देश के करोड़ों किसानों का सम्मान है। यूपी के लिए ये और भी अभिनंदनीय है, क्योंकि चौधरी साहब प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं। उनके नेतृत्व में उत्तर प्रदेश ने नई दिशा प्राप्त की थी। बीएनटी की खास पेशकश।